सावनेर रेलवे स्टेशन पर सुबह तड़के पटरी किनारे तीन युवक के गंभीर जख्मी दिखाई देने पड़ने से हड़कंप मच गया। घटना की जानकारी प्रत्यक्षदर्शी ने हितज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ को दी। उन्होंने उक्त जानकारी सावनेर पुलिस को देकर अपने साथियों के साथ घटना स्थल के लिए रवाना हुए। कुछ ही देर में पीएसआई अनिल तिवारी तथा हवलदार सुरेंद्र वासनिक दल बल के साथ पहुंचकर हितज्योति फाउंडेशन के सहयोगी से तीनों जख्मी युवकों को ग्रामीण स्वास्थ्य शिक्षण केंद्र सावनेर लाया गया, जहां डॉक्टरों ने उनका प्राथमिक इलाज कर उनकी हालत गंभीर होने से उन्हें आगे के इलाज हेतु nagpur रवाना किया। सावनेर पुलिस द्वारा प्राप्त प्राथमिक जानकारी के अनुसार इस दुर्घटना में गंभीर रूप से घायल राजेश चंदू वशंकर उम्र 20 वर्ष, हीरा बाबूलाल झा उम्र 25 वर्ष तथा हिरेंद्र रघुवीर करण उम्र 25 वर्ष, तीनों निवासी उचार तहसील इंदरगढ़ जिला दतिया मध्य प्रदेश के निवासी अपने गांव वापस जाने हेतु रेलवे स्टेशन सावनेर पहुंचे थे तथा ट्रेन न होने से रेलवे स्टेशन से nagpur की ओर थोड़ी दूरी पर पटरियों किनारे रखी गिट्टी पर बैठे थे कि सुबह तड़के साढ़े चार के करीब nagpur से छिंदवाड़ा की ओर जाने वाली ट्रेनकी चपेटमे आने से तीनों जख्मी हो गए, जिसमें से राजेश वशंकर को मामूली चोटें आने की तो हीरा झा वही हिरेंद्र करण की हालत गंभीर बताई जा रही है। घटनास्थल सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार शायद तीनों युवक नशापन करने हेतु वहां बैठे होने की तथा नशा ज्यादा होने से उनकी ओर आती ट्रेन दिखाई न देने से उक्त घटना घटित होने की बात कही जा रही है। सावनेर पुलिस के एपीआई अनिल तिवारी तथा हवलदार सुरेंद्र वासनिक तथा सहयोगियों ने घटनास्थल पंचनामा तथा कर मामला रेलवे परिसर तथा रेलवे पुलिस के अधिकार क्षेत्र का होने से आगे की जांच हेतु रेलवे पुलिस को सौंप दिया है। INBCN NEWS के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की ग्राउंड रिपोर्ट।